May I come in sir?
Please आइए, प्लीज़ बैठिए।
Thank you sir.
बिना अपना उपनाम बताए हुए अपने नाम का थोड़ा सा परिचय दीजिए हमें।
सर मेरा नाम अनुपम है, मैं बलिया जनपद का रहने वाला हूँ। मैंने अपने इंटर इंटरमीडिएट तक की परीक्षा बलिया जनपद से उत्तीर्ण की हुई है। उसके बाद मैंने कंप्यूटर साइंस में बीटेक किया है और टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज में दो वर्षों तक जॉब किया है। फिर उसके बाद अभी एक मैं आईटी कंपनी में, दूसरी आईटी कंपनी में कार्यरत हूँ और साथ साथ तैयारी भी कर रहा हूँ।
तो आप अपने अभी वर्तमान के जीवन से निराश हैं?
नहीं सर।
इतनी अच्छी नौकरियां आप कर रहे हैं बहुत, और आपका आई थिंक ग्रेड पे वगैरह भी अच्छा ही होगा, टीसीएस में आपने काम किया है, तो उससे तो कम ही मिलने वाला है प्रशासनिक इस सेवा में जिसमें आप जा रहे हैं।
सर ग्रेड पे की बात नहीं है, जो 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 मैं वहाँ काम कर रहा था उसके आम जीवन पे या पब्लिक लाइफ में उसका लिमिटेड स्कोप था।
क्या बात है सर।
अभी अगर मैं सिविल सर्विसेज को ज्वाइन करता हूँ तो मैं बहुत लोगों की सेवा कर सकता हूँ और जॉब भी लगभग सेम ही रहेगी, मतलब मेरी पे भी।
अनुपम जी, एक बड़ा ईमानदारी भरा उत्तर दीजिए। हर व्यक्ति ये कह रहा है कि वो ब्यूरोक्रेट बन के लोगों के जीवन को बदल देगा। जो आपको लगता है जो मौजूदा ब्यूरोक्रेट हैं या जो काम कर रहे हैं, क्या वास्तव में किसी का जीवन बदल पाए हैं या सिर्फ अपना ही जीवन बदला है उन्होंने?
नहीं सर, लोगों का भी जीवन बदला है। बहुत सारे ऐसे अच्छे ब्यूरोक्रेट्स हैं जिन्होंने जिन्होंने धरातल पे बहुत सारे ऐसे कार्य किए हैं जिससे लोगों के जीवन में तब्दीली है।
ऐसे ऐसे किन्हीं तीन नौकरशाहों के नाम बताइए जिन्होंने, जो आपके मतानुसार लोगों का जीवन धरातल पर बदलने में समर्थ रहे हैं।
जैसे एन गोपाला स्वामी थे, फॉर्मर चीफ इलेक्शन कमिश्नर थे, और
क्या किया था उन्होंने?
उन्होंने इलेक्शंस रिफॉर्म के लिए और इलेक्शंस जो हमारी बहुत सारे काम किए थे और देश में शुचिता के साथ चुनाव प्रबंधन हो सके सही तरीके से और राज्यों में विशेषकर चुनाव सही तरीके से संपन्न हो सके, उसके लिए बहुत अच्छा।
आप टीएन सेशन को शायद रेफर कर रहे हैं।
टी एन शेषन ने भी किया था सर, एन गोपाला स्वामी ने भी किया था,
ओके गुड। हाँ, और बताइए।
और दो के नाम अभी मैं याद करने में सर।
किरण बेदी को नहीं सुना?
सुना है सर, सुना है।
आ, अच्छा ये बताइए आपकी रुचियां क्या हैं?
रुचियाँ सर, मैं इंटरनेशनल रिलेशंस पे आर्टिकल पढ़ना पसंद करता हूँ।
अरे बहुत अच्छा।
और
ये बताइए डेट डिप्लोमेसी क्या है?
डेट डिप्लोमेसी में सर ये होता है कि कोई भी कंट्री दूसरे देश को कंसेशनल इंटरेस्ट पे लोन देती है और उसके थ्रू अपने बाइलेटरल रिलेशंस को बढ़ाने का काम करती है।
इस इस डेट डिप्लोमेसी का एप्लीकेशन अभी हाल ही में जिस राष्ट्र ने किया है, जरा बताइए।
यस सर। सर चाइना ने किया है इसको, अफ्रीका में बहुत किया है, श्रीलंका में किया है हम्बनटोटा पोर्ट के लिए।
प्रोजेक्ट का नाम बताइए। पोर्ट के लिए।
Yes sir.
अच्छा ये बताइए, जिनेवा कन्वेंशन का जो सूत्रपात है वो कब से हुआ था और ये वियना कन्वेंशन से किस तरह अलग है?
Yes sir.
सिर्फ बहुत छोटे दो अंतरों के साथ बताइए।
सर इसका उत्तर अभी मुझे ध्यान में नहीं है, I am sorry.
अच्छा ये बताइए, अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में एक विचारक है जो यथार्थवादी और सिद्धांत के प्रवर्तक के तौर पर जाना जाता है, जो ये मानता है कि शक्ति के अलावा सब कुछ छद्म है, सब सब अल्टीमेटली फोर्स जो है वही निर्णायक होती है, उसके अलावा सारी बातें जो हैं वो लच्छेदार बातें हैं और उनसे अंतर्राष्ट्रीय संबंध जो है तय नहीं होते।
Yes sir.
उस चिंतक का नाम क्या है?
Hans Morgenthau.
Hans Morgenthau. Okay madam.
Anupam, आप बलिया से हैं।
Yes ma'am. Yes ma'am.
बलिया की तीन फेमस पर्सनालिटीज़ बताइए।
बलिया की मंगल पांडे, चित्तू पांडे और पूर्व प्रधानमंत्री चंद्रशेखर।
ओके, आपने सुना होगा कि रिसेंटली मंदी आ रही है, रिसेशन आ रहा है, तो किसी भी गवर्नमेंट का रिसेशन के लिए स्टैंडर्ड रिस्पॉन्स क्या होता है?
Yes yes ma'am. मैम पहला रिस्पांस होना चाहिए कि कंजम्पशन को बढ़ाए। जब कंजम्पशन बढ़ेगी तो इन्वेस्टमेंट आएगी, डिमांड बढ़ेगी और फिर इन्वेस्टमेंट आएगी और फिर एक साइकिल जो हमारी इकोनॉमिक साइकिल है वो चलेगी और जिससे हमारी इकोनॉमिक में ग्रोथ रेट बढ़ेगी।
तो गवर्नमेंट कंजम्पशन कैसे बढ़ा सकती है?
गवर्नमेंट जैसे बहुत सारे रिसोर्सेज गवर्नमेंट यूटिलाइज करती है, जैसे इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करती है, पब्लिक इन्वेस्टमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करती है, हाउसिंग घर बनाती है। इन सब के थ्रू गवर्नमेंट बहुत सारे लेबर इंटेंसिव जॉब भी क्रिएट करती है और साथ साथ कंजम्पशन को भी बढ़ाती है।
ओके गुड। इंस्टीट्यूशंस क्या होते हैं?
इंस्टीट्यूशंस किसी भी चीज़ को, किसी भी हमारी सामाजिक व्यवस्था को रन करने के लिए चलाने वाले जो भी संस्थान हैं वो इंस्टीट्यूशंस हैं।
कुछ एग्जांपल्स देंगे?
जो भी हमारे गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस हैं, पार्लियामेंट हो गई, हमारी जुडिशरी हो गई, हमारी स्टेट एडमिनिस्ट्रेशन हो गया, सब ये सब सारे इंस्टीट्यूशंस हैं।
क्या आपको लगता है कि नैम अब अप्रसंग अप्रासंगिक हो चुका है?
मैम नैम अप्रासंगिक पूरी तरीके से तो नहीं है, लेकिन उसका लिमिटेड सिग्निफिकेंस अभी भी इंडिया के लिए है, ऐसा मैं मानता हूँ।
लिमिटेड तो किसी का भी रहता है,
लिमिटेड रहता है सर, लेकिन
थोड़ा सा आप आईआर में दिलचस्पी रखते हैं इसीलिए ये प्रश्न मैंने किया कि लिमिटेड तो किसी का भी रहता है।
yes sir, यस सर.
ठोस बताइए ना, क्या मतलब है उस चीज़ का? कोई तो कहीं चर्चा नहीं है नैम की, आप आर्टिकल्स उठा के देख लीजिए। लास्ट आर्टिकल नैम पे आप बताइए आपने कब पढ़ा था?
लास्ट आर्टिकल सर 2015 में था, लेकिन फिर भी सर जब हम यूनाइटेड नेशंस रिफॉर्म की बात करते हैं, जहाँ पे हमारे बहुत सारे अफ्रीकी देशों के और एशियाई छोटे छोटे
बताइए, चार साल से आर्टिकल नहीं पढ़ा आप। लेकिन भारत ने तो अपने दूसरे देशों को अड्डे भी देना शुरू कर दिया जो कि नैम के बिल्कुल ही उसके विरुद्ध में है। फिर आप कैसे कह रहे हैं कि अभी भी उसकी प्रासंगिकता है?
सर नैम में थोड़ा बहुत विरोधाभास है, ऐसा मैं मानता हूँ, आपकी बातों से मैं पूरी तरह सहमत हूँ, लेकिन फिर भी बहुत सारे मल्टीलेटरल इश्यूज पे, जैसे हमारे नॉर्थ साउथ डिवाइड है, क्लाइमेट चेंज है, और इन सब इश्यूज पे हमारा अभी नैम का उपयोग किया जा सकता है।
ओके, आपने अपना ग्रेजुएशन नोएडा से किया है।
Yes ma'am.
नोएडा का फुल फॉर्म क्या है?
New Okhla industrial development authority.
ये एनसीआर में आता है?
Yes ma'am.
उत्तर प्रदेश की कौन कौन सी डिस्ट्रिक्ट्स एनसीआर में है?
Uttar Pradesh के मेरे हिसाब से कम से कम सात डिस्ट्रिक्ट आते हैं।
बताइए नाम।
नोएडा, गाजियाबाद, मेरठ, मुजफ्फरनगर, बागपत और और मैम एक मैं भूल, हाँ इतना तो श्योर हूँ मैं।
श्योर।
बुलंदशहर, हापुड़, शामली, अलीगढ़, मथुरा।
मथुरा नहीं है सर इसमें।
इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट के बारे में क्या जानते हैं?
इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट में जो भी ह्यूमन राइट्स और ऐसे जो अंतर्राष्ट्रीय विषय के मामलों पे जो अगर कोई देश अपने यहाँ उसकी कानून, अपने कानून के हिसाब से उसको, उस केस को नहीं हैंडल करता है तो कोई भी देश उस चीज़ के खिलाफ इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट में जा सकता है। इसका मुख्यालय हेग में है।
ठीक है, thank you Anupam.
Anupam ji, इस सेवा में जो साधारण स्नातक हैं वो भी आ रहे हैं, सिंपली बीए अगर किसी ने किया हो, आपने बीटेक किया कंप्यूटर साइंस में, आईटी में इतने दिन से काम कर रहे हैं, आप कैसे बेहतर हैं उन लोगों से?
सर मुझे लगता है कि जो अब जो गवर्नेंस है इसमें ट्रांसपेरेंसी और अकाउंटेबिलिटी ये सब चीज़ें अगर हम देखना चाहते हैं तो ई गवर्नेंस का सबसे ज़्यादा महत्व है। तो कंप्यूटर से रिलेटेड जितने भी टेक्नोलॉजीज़ हैं उनका आज गवर्नेंस के स्ट्रक्चर में बहुत ज़्यादा उनका महत्व बढ़ गया है। तो मैं एज ए कंप्यूटर इंजीनियर मैं चाहूँगा कि जो भी टेक्नोलॉजी का मैक्सिमम उपयोग हो जिससे करप्शन को कंटेन कर सकें हम, ट्रांसपेरेंसी ला सके, हमारी जितने भी पब्लिक ऑफिशियल्स हैं उनकी अकाउंटेबिलिटी इंश्योर हो सके।
करप्शन को कंटेन करना चाहते हैं तो कुछ इनोवेटिव आइडियाज़ हैं आपके पास जो आप अगर स्पेशली आप जाते हैं तो आप उसको इम्प्लीमेंट करेंगे?
यस सर। यस सर, जैसे कि सर करप्शन को कंटेन करने के लिए या फिर ऐसे आम अगर हम,
जैसे हाँ, किसी मतलब ट्रांसपेरेंसी लाने के लिए।
यस सर, बेसिकली मैं सर चाहूँगा कि जितने भी कॉन्टैक्ट पॉइंट्स हों, जहाँ भी पब्लिक डीलिंग हो और ऑफिशियल की एक दूसरे के साथ कांटेक्ट हो, उन बेसिकली प्रायोरिटी बेसिस पे उन जगहों पे टेक्नोलॉजी का मैक्सिमम यूज हो सके। पहला मेरा यह प्रयास होगा, चाहे उसके लिए सी एस आर माध्यम से हो या पी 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 मोड से हो, इन माध्यम के थ्रू मैं चाहूँगा कि पब्लिक कंटेंट कॉन्टैक्ट प्लेसेस पे टेक्नोलॉजी का, मॉडर्न कैमराज का, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का, इन इन चीज़ों का मैं चाहूँगा कि वहाँ पे यूज हो सके।
ओके, मतलब व्यक्तिगत रूप से, इंडिविजुअल रूप से क्या आप कर सकते हैं कहीं, या जब सरकार चाहेगी, पूरी उत्तर प्रदेश सरकार का निर्णय होगा, हर जगह वो इम्प्लीमेंट किए जाएंगे तभी होगा? क्या आप खुद कहीं कैमरा लगवा देंगे या कुछ ऐसा कर देंगे? आप व्यक्तिगत रूप से कर सकते हैं ऐसा?
सर मैं सोचता हूँ कि अगर जैसे अभी पीपीपी मोड में हम डेवलपमेंट को प्रायोरिटी दे रहे हैं, पब्लिक प्राइवेट मोड में, या बहुत सारे प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस हैं जो कॉरपोरेट सोशल फंडिंग करते हैं, तो मुझे लगता है कि उनको हम, हम प्रपोजल दे सकते हैं ऐसा। बहुत सारे राज्यों में ये कार्य किया जा रहा है।
ओके ओके, ठीक है, ठीक है। आप आर्टिकल पढ़ते हैं इंटरनेशनल रिलेशन पे, इतना बताइए कि आजकल हमारे जो पड़ोसी देश हैं उनमें सबसे अच्छा संबंध भारत का किसके साथ है और सबसे बुरा किसके साथ? पाकिस्तान को छोड़ के बताइएगा बुरे के सेंस में।
सर सबसे अच्छा संबंध मुझे लगता है कि बांग्लादेश के साथ है अभी वर्त प्रेजेंट टाइम में।
प्रेजेंट टाइम में। ठीक है।
और अगर पाकिस्तान को छोड़ दिया जाए तो हमारे संबंध अभी चाइना से उतने अच्छे नहीं हैं।
चाइना को छोड़िए, जो मतलब भारतीय उपमहाद्वीप कह सकते हैं आप, इंडियन सब कॉन्टिनेंट में जो हैं, उनमें सबसे बुरे किससे हैं?
यस सर। उसमें सर अगर देखा जाए तो मुझे लगता है कि इन बाकी सब सारे देशों से हमारे संबंध अभी अच्छे हैं।
किसी से बुरे नहीं हैं?
बुरे तो नहीं कह सकते सर।
अच्छा अच्छा। आरक्षण का जो संवैधानिक प्रावधान है क्या है वो, मतलब, और किस किन आर्टिकल्स में दिया गया है वो?
यस सर। सर आरक्षण का प्रावधान आर्टिकल 16 के थ्रू, मतलब आर्टिकल 16 में आया है।
हम्म। सोलह में कहाँ है? कोई सब आर्टिकल भी है उसकी?
सर 16 3 16 article 16 section 3 में।
अच्छा, श्योर हैं आप?
सर आई मैं श्योर तो नहीं हूँ लेकिन हाँ, अभी जैसे कि जो टेन परसेंट
पढ़ते होंगे पॉलिटिकल साइंस में सारी बातें। अच्छा, किन आधारों पर आरक्षण दिया जाता है?
सामाजिक पिछड़ेपन पे,
सिर्फ सामाजिक या कुछ और?
कास्ट बेस पे, सोशल बेस पे,
अच्छा, कास्ट, सोशल, वेरी गुड। और कुछ आधार जैसे?
और अभी एक इकोनॉमिक आधार पे दस परसेंट ये किया गया। यस सर।
ठीक है, थैंक यू.
अच्छा ये बताइए, जूडिथ बटलर का नाम सुना है?
सुना है सर, नाम तो सुना है।
क्या है ये, कौन है ये,
ये एक फेमिनिस्ट हैं, फेमिनिस्ट हैं, पॉलिटिकल साइंस में फेमिनिस्ट राइटर है।
पढ़ा है आपने इनको?
पढ़ा तो है सर,
जूडिथ बटलर को किसी एक किताब का नाम बताइए उनके।
नाम, किताब का नाम याद नहीं है सर, लेकिन मैंने थोड़ा बहुत कभी किसी रेफरेंस में।
रेफरेंसेस में आपने पढ़ा है।
Yes
ठीक है, आप जा सकते हैं। Your interview is over.
okay, thank you sir, thank you ma'am, thank you sir.
Thank you.
मैं come in sir.
Anupam बैठो।
Thank you sir.
आपने यूपीएससी का भी मेंस दिया है, इंटरव्यू भी दिया है, ये आपका कौन सा साक्षात्कार होगा?
Yes sir. इंटरव्यू नहीं दिया सर, ये मेरा पहला साक्षात्कार है।
आप बहुत अच्छा कर सकते हो। I see spark in you.
Okay sir.
Posture आपका ठीक है, स्टांस आपका ठीक है, आपकी स्पष्टता है विचारों में, जो मुझे एक अच्छी चीज़ लगी। कन्विक्शन है आप जो आंसर दे रहे हो, और बस इंटरव्यू बहुत अच्छा है। तैयारी थोड़ा सा आईआर, मतलब आप तैयार रहिए। आईआर बोलते ही भारत पाकिस्तान तो आने ही वाला है, समय बहुत कम होगा, तो जितने खूबसूरत वाक्यों का रचयन आप कर सकते हैं, और खूबसूरत से मतलब है जब भी आप बात करें ना, आंकड़े जरूर दें, और बात जब भी समय कम हो तो खंड कर दो।
हाँ।
जैसे कि किसी ने मैम ने साथ पूछा था एक आपसे प्रश्न, तो आप उसको तुरंत नंबर एक, नंबर दो, नंबर तीन, मतलब जहाँ मौका मिले क्योंकि जैसे ही आप वर्गीकृत करते हो ना, एक पता चलता है कि आपके अंदर एक स्पष्टता सी अंदर मौजूद है जैसे आप बाहर लाना चाहते हैं।
ओके सर।
Rather than going into the subjective flow of the subject, be a bit objective, specific.
Specific more
तो उसमें लगता है कि बंदा को ही mean sense all the time, cut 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 बता दिया है ना, अनटिल के प्रश्न बहुत ही सब्जेक्टिव प्रकृति के नहीं है। तो मेरे हिसाब से you are a fantastic candidate, very promising, and we look forward to see you in the final list of UPPCS. Okay okay Anupam, all the best.
okay sir. Sir जैसे वो एक क्वेश्चन था कि किसके साथ संबंध और अच्छे नहीं
नेपाल के साथ अच्छे नहीं है, बहुत अच्छे संबंध तो नहीं है।
अब जैसे देखिए भूटान आप सबसे वो कह सकते हैं, बांग्लादेश के साथ नो डाउट बहुत पॉजिटिव रिलेशन डेवलप हो रहे हैं, क्योंकि उधर से भी पॉलिटिकल विल दिखाया जा रहा है, इधर से भी, तो अच्छे हो रहे हैं नो डाउट। लेकिन भूटान सबसे बेहतर आप कह सकते हैं।
और खराब में नेपाल ने तो हमारे नोट भी बंद कर दिए।
हाँ हाँ हाँ, नेपाल में कह सकते हैं, मालदीव में फिर मेंटेन हो गए हैं, तो चूँकि पढ़ते रहते होंगे तो ये सब जानकारी होनी चाहिए।
ठीक है।
दूसरी बात, आप आरक्षण में कुछ भी बोले जा रहे थे, थोड़ा उसको चेक करिएगा। सामाजिक शैक्षणिक, सोशली एंड एजुकेशनली, दो वर्ड स्पेशली, जाति वो वो मन में आ, मैंने कहा वेरी गुड, तो और बता रहे हैं आप, थोड़ा चेक करिएगा उसको।
ठीक है सर।
ठीक है, all the best, all the best, thank you, thank you.
ठीक है, ठीक। हम्म।